हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, Bio Academy Let's Learn It पर आपका स्वागत है। आज biology का TEST SERIES है, आज आखिरी TEST SERIES भी है क्योंकि चार तारीख को आपका साइंस का 10th का एग्ज़ाम होने वाला है और ट्वेल्थ का एग्ज़ाम चालू हो चुका है। तो नया चीज़ देखने से मैं आपको परहेज ही करूँगा क्योंकि आप जितना मॉडल पेपर पर भरोसा कीजिएगा उतना बहुत फ़ायदा होगा आपको। अब ये बात हम इसीलिए आपको कह रहे हैं कि TEST SERIES देने से तो फ़ायदा है ही, लेकिन आप, आपके पास जो मॉड्यूल पेपर है जो सरकार के द्वारा पास होता है वो आपको फ़ायदा करेगा बहुत ज़्यादा बनाने के लिए। मैं हमेशा से यही बात कहते आ रहा हूँ कि आप बहुत ज़्यादा फोकस कीजिए उस पर। और आज का biology TEST SERIES आखिरी क्लास है टेस्ट का, इसके बाद से इलेवन ट्वेल्थ और 10th का फिर से रेगुलर क्लास इस पर होना चालू हो जाएगा। सो सप्ताह में एक बार आता है। तो दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि ये TEST SERIES को आपने देखा और इस TEST SERIES को सराहा भी। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं TEST SERIES NO.11 और मेरा नाम Ramanand Kumar. चलिए स्टार्ट करते हैं। Central Board of Secondary Education India मतलब cbse, cbse की एग्ज़ाम चालू हो चुका है, 10th का भी और ट्वेल्थ का भी। तो चलिए, और ये मेरा कोचिंग का लोगो भी है, patliputrastudypoint कंकड़बाग में है। आप यहाँ पर आके ज्वाइन कर सकते हैं ऑफलाइन क्लास के लिए। ऑनलाइन क्लास हम लोग का भी स्टार्ट नहीं हुआ क्योंकि अभी छोटे स्तर पर हम लोग चालू किए हैं। ऑनलाइन क्लास के लिए भी बहुत जल्दी इसका ऐप बनना चालू हो चुका है जिस पर आप ऑनलाइन क्लास भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। द क्वेश्चन है पहला कि the small intestine is structurally different from stomach due to presence of. कह रहा है कि स्मॉल इंटेस्टाइन का स्ट्रक्चर स्टोमक के स्ट्रक्चर से अलग होता है, ऐसा क्यों होता है? तो इसका आंसर एक का बी, भिलाई के कारण। किसके कारण? भिलाई के कारण। जो इंटेस्टाइन में एक उंगली नामक रचना जैसे कि इस प्रकार की रचना इसमें निर्माण किया जाता है क्योंकि उसका सरफेस टेंशन को क्या करता है, वो बढ़ाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा भिलाई। अब आते हैं the engulfment of the food in amoeba is known as. जो अमीबा जो होता है वो खाना को किस प्रकार से खाता है, एक टर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा फैगोसाइटोसिस। क्या होगा? फैगोसाइटोसिस, जो स्यूडोपोडिया बनाकर अपना वो काम करता है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री में कहा गया है liver cell secretes, liver cell क्या रिलीज करता है, सिक्रेट्स करता है मतलब बनाकर रिलीज करता है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का हो जाएगा D, bile and no enzyme, enzyme ये रिलीज नहीं करता है, सिर्फ बाइल रिलीज करता है। क्वेश्चन नंबर चार में देखा जाए फिर से दूसरा, in human digestive system, digestive system के बारे में हमको सवाल है कि digestion occurs in, occurs in हम किसमें, buccal cavity, stomach, small intestine या लार्ज इंटेस्टाइन। आपको चूज करना है करेक्ट को, जिसका चार का डी, ए, बी और सी। अब बकल कैविटी तो स्टोमक हम लोग डाइजेशन करता है, हमको पढ़ा चुके हैं। बी स्टोमक भी करता है, सी स्मॉल इंटेस्टाइन और डी लार्ज इंटेस्टाइन तो डाइजेस्टिव सिस्टम का हिस्सा है। अब कह रहा है कि डाइजेशन इसमें होता है क्यों नहीं, क्योंकि डाइजेशन इसमें इसीलिए नहीं होता है क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन में फाइनल स्टेज होता है और इसमें पूरे के पूरे जैसे कि कंप्लीट डाइजेशन किसमें कंप्लीट हो जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। इसमें सिर्फ अनवांटेड सामान को रखा जाता है जिसमें से वाटर को रीअब्जॉर्प्शन किया जाता है सिर्फ, और कुछ नहीं किया जाता है। तो इसका चार का आंसर हो जाएगा डी। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच में कहा गया है मैच द लिस्ट. आपको फाइटो हार्मोन्स को आपको एक बात और याद रखिएगा, फाइटो हार्मोन्स जरूर याद रखिएगा क्योंकि इससे सवाल निश्चित आना ही है, नहीं आने का सो दो सवाल आपको biology से रहेगा फाइटो हार्मोन से रिलेटेड। आपको उसका फंक्शन आप पढ़िएगा, मेन फंक्शन ही पूछा जाता है इससे। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में है ऑक्सिन है, गिब्रालिन है, साइटोकाइनिन है एंड डॉर्मिन है। डॉर्मिन आपको पढ़ना नहीं है, लेकिन सवाल कभी-कभी दे दिया जाता है कि डॉर्मिन, लेकिन वो आपको पढ़ना नहीं है, पूछिएगा नहीं, आउट ऑफ सिलेबस का क्वेश्चन हो गया डॉर्मिन, ये डॉर्मिन आउट ऑफ सिलेबस हो गया। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर, पाँच का आंसर बी, ए का क्यू। ऑक्सिन है जैसे कि indo acetic acid, gibberellin, gibberellin को पी में जी ए थ्री, गिब्रालिन को इसे हम लोग जी बी लिखते हैं तो जी ए थ्री इसका नाम है। साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन का सी का है टी, जेथिन और डी डोमिन का है, डॉर्मिन का है आर, एब्सिसिक एसिड। तो हम लोग फिर से आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः में कहा गया है coiling of garden pea tendrils around the support of example. अब हम लोग ये आता है टेम्परेचर और थिग्मो, याद रखिएगा थिग्मोनेस्टी एक होता है, वो सिग्मो ट्रॉपिज्म होता है, एक केमिकल के आधार पर होता है और एक टच के आधार पर होता है, एक फाइटो के आधार पर होता है, मतलब फोटो के आधार पर होता है। पांच प्रकार के हम लोग को पढ़ना है, लेकिन इसमें पढ़ रहा है कि क्वाइलिंग, किसका क्वाइलिंग, मटर के दाना देख, मटर के फूल देखिएगा इसमें से निकलते रहता है, क्वाइलिंग के जैसा रचना। ये किसका है? तो क्वेश्चन नंबर सी थिग्मोट्रोपिज्म। लेकिन अगर कोई छुईमी प्लांट को, टच मी नॉट प्लांट को अगर छूते हैं तो उसका पत्ता मुरझा जाता है, तो थिग्मोनेस्टी के रूप में आएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर आगे की तरफ हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, सात से पहले देख लीजिए फिर से, patliputrastudypoint है ये, जहाँ पर मैं पढ़ाता हूँ, वहाँ का मैं डायरेक्टर भी हूँ। इलेवन ट्वेल्थ न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है बहुत जल्द, मार्च या अप्रैल के, अप्रैल मैक्सिमम अप्रैल जा सकता है, दो, एक दो तारीख तक ये स्टार्ट बैच हो जाएगा, नया बैच है। क्लास यहाँ पर चार से बारह तक का भी, दस तक का भी पढ़ाई होता है, इलेवन ट्वेल्थ तो होता ही है। आइए दो क्लास डेमो लीजिए, लिमिटेड सीट है, छोटा क्लासरूम है अभी। और cbse के लिए इंग्लिश मीडियम और बिहार बोर्ड के लिए हिंदी मीडियम दोनों आपके पास अवेलेबल है। यहाँ पर फी बहुत कम है, यहाँ पर मात्र पैंतीस हज़ार रुपया, जिसमें आपको नोट भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, बैग भी और टी शर्ट भी। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक भी कीजिए और शेयर कमेंट जरूर कीजिए। हम लोग नेक्स्ट क्लास की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात की है कि सात में कहा गया है कि the structure that is ectodermal in origin is. Ectodermal तीन प्रकार के डर्मल हम लोग में पाया जाता है, इक्टोडर्मल, मेसोडर्मल और इंडोडर्मल। तो क्वेश्चन नंबर सात में है structure that is ectodermal origin is. वैसे दसवां से ऊपर का लेवल का सवाल आता है, आप इस बात से यकीन रखिए कि ये सवाल जल्दी आने वाला है नहीं। ये सवाल सात नंबर जो क्वेश्चन है ये जल्दी आता नहीं है। ये आईसीएसई बोर्ड की तरफ से आ जाता है कभी-कभी, क्योंकि आईसीएसई बोर्ड का भी क्वेश्चन इसमें आ जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सात है, क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा डी, ऑल ऑफ दीज। तो क्या क्या, pituitary gland ectodermal, pineal gland ectodermal, lens of eye ectodermal, मतलब ऑल ऑफ दीज इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ देखते हैं, a tumour is the is in the adrenal zona glomerulosa can cause hypersecretion of hormones produced in the region. Which of the following might you expect to find a patient with such a tumor? इसका कह रहा है कि एक ट्यूमर है एड्रिनल जोना ग्लोमेरुलोसा, उसे जोना जब किड हम लोग एड्रिनल ग्लैंड को चीरते हैं, जब उसका टीएस करते हैं तो इस एक पार्ट का नाम है, और उसमें से क्या जो कह रहा है कि which of the following might you expect to find patient with such a tumour, तो इसका आंसर हो जाएगा आठ का A, increases blood sodium level. Question number हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ आते हैं। नाइन में है कि according to Mendel's law, Mendel law के सिग्रेशन हम लोग को याद रखिएगा, इस बार एवोल्यूशन का चैप्टर आपको पढ़ना नहीं है। तो according to Mendel law of segregation the genotype ratio F two generation, तो एफ टू जनरेशन जीनोटाइप पूछ रहा है जी, मतलब जीनोटाइप हम लोग उसको कहते हैं जो जीन के आधार पर होता है, और फिनोटाइप रेशियो हम लोग उसको कहते हैं जिसको देखकर हम लोग अलग कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा नाइन का ए, क्या हो जाएगा नाइन का ए।
ठीक है, अब आते हैं 10 नंबर में, और ये three, three is to one जो है फिनोटाइपिक रेशियो क्या है, 3 का जो नंबर है फिनोटाइपिक रेशियो है। क्वेश्चन नंबर 8, एक सेकेंड देखिएगा, एक सेकेंड, 7 8, चलिए 9 का आंसर ए हो जाएगा। और ये जो फिनोटाइपिक रेशियो है क्या है ये, फिनोटाइपिक रेशियो। क्वेश्चन नंबर 10 में है find the species in which of the follow females are heterozygous having Z W chromosome. तो किसमें है, 10 का हो जाएगा बीड, बर्ड, सॉरी बर्ड। तो बर्ड में कैसा हेट्रोजाइगस है, जेड डब्ल्यू, जैसे हम लोग एक्स वाई लिखते हैं इसमें जेड डब्ल्यू लिखा जाता है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर 11 में बोला गया है कि when female albino, female albino plant is plant of maize is cross with male green plant, उसके साथ अगर हम लोग करवाए, क्या करवाए, क्रॉस करवाए, तो क्या कैसा हम लोग को होना चाहिए रिजल्ट। तो 11 का ए प्लास्टिड इनहेरिटेंस होगा, मतलब इसमें भी कोई भी चीज़ जो मेल और फीमेल में होता है वो क्रोमोसोम के द्वारा ट्रांसफ़र होता है। अब ये कह रहा है कि प्लास्टिड इनहेरिटेंस हो रहा है इसमें, तो इनहेरिटेंस कहने का मतलब ये है कि मेज एक फ्लावरिंग प्लांट है, जिसमें से फ्लावरिंग प्लांट है तो मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो इनहेरिटेंस होगा ही। क्वेश्चन नंबर 12, the year nineteen hundred nineteen nineteen, A D, A D मतलब कहने का है ईस्वी, is highly sufficient for genetic due to, अब किसके कारण ये सफिशिएंट हुआ जेनेटिक पढ़ने के कारण, तो क्वेश्चन नंबर 12 का answer rediscovery of Mendelism. Mendel अगर देखा जाए तो अठारह सौ चौंसठ पैंसठ के करीब आया था, उस समय डार्विन का, डार्विन के समय ही आया था। डार्विन का क्रेज सबसे सर बोल रहा था सभी को, तो उनके थ्योरी पर कोई ध्यान ही नहीं दिया। तीन साइंटिस्ट मिलके इस नियम को फिर से प्रतिपादन किया और रीडिस्कवरी ऑफ मेंडलिज्म जो एक रिकॉर्ड के आधार पर आधारित है, और ये इसका सबूत बहुत ही फंडामेंटल सबूत पर बना हुआ है जो हम लोग पढ़ते हैं अभी भी। हम लोग आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ, 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 में कहा गया है Biodegradable pollutant are, biodegradable pollutant, pollutant दो प्रकार के होते हैं, बायोडिग्रेडेबल एक नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल हम लोग उसको कहते हैं जो ऑर्गेनिक मैटर, ऐसा ऑर्गेनिक मैटर जो टूट कर इनऑर्गेनिक मैटर में बदल जाता है, किसके रिस्पेक्ट में, सेप्रोफाइटिक जो उसको बना देता है। लेकिन नॉन बायोडिग्रेडेबल में बहुत लंबा समय, हजारों साल लग जाता है। जैसे पोलोथीन हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो पोलोथीन इस्तेमाल करते जो करते हैं उसमें सालों मतलब हजारों साल लग जाएगा। शीशा का टुकड़ा को गलने में दस हज़ार साल लग जाता है। लेकिन वही चावल आप फेंक दीजिए, चावल एक पॉल्यूटेंट ही कहलाएगा, लेकिन वो बायोडिग्रेडेबल वो फिर से इनऑर्गेनिक फॉर्म में आ जाएगा जो रिसाइकलिंग में भाग ले सकता है। तो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट आर, तो पॉल्यूटेंट आर तेरह का A, domestic waste that can be rapidly decompose under natural condition. Domestic में वही खाना पीना का जो बर्बादी हम लोग करते हैं वही है। क्वेश्चन नंबर चौदह में है, what do primary producers have available to convert into biomass. Biomass में जो हम लोग प्राइमरी प्रोड्यूसर है तो है, पर प्रोड्यूसर वो वैसे एक ही प्रकार के होते हैं प्लांट। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का चौदह का हो जाएगा डी, नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। याद रखिएगा ये बात सब टर्म्स हम लोग को आपको पढ़ाएंगे, ये क्लास अभी हुआ नहीं था लेकिन आपको एक सवाल आ गया था, सवाल को आप रटिए और आगे की तरफ हम लोग अब बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिर से वही बात है, patliputrastudypoint में आइए, ज्वाइन कीजिए आप और यहाँ पर आपको ज़रूर फायदा मिलेगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह में है कि increase the increase in concentration of toxicant at successive trophic level is known as. मतलब कह रहा है जैसे कि हम लोग आजकल बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर इस्तेमाल करके ही खेती बाड़ी करते हैं, तो एक प्रकार का टॉक्सिकेंट को हम लोग सक्सेसिव मतलब आगे बढ़ा देते हैं उसको, तो ये कैसा होगा, तो ये कैसा डिफेक्ट करेगा हम लोगों में। तो पंद्रह पंद्रह का बी, बायो मैग्निफिकेशन, क्या कहते हैं बायो मैग्निफिकेशन, अमाउंट हम लोग बढ़ा रहे हैं, अमाउंट बढ़ाना है। जैसे कि आप एक बात याद रखिएगा, आप स्टूडेंट हैं, खाना बनाते भी होइएगा मेरे अंदाज से या बना बनते देखते होइएगा, तो गोभी को गर्म पानी में एक बार आप उसको ठीक से बॉयल कीजिए और उस पानी को सूंघिए, इतना गंदा महकेगा कि गोभी खाना छोड़ सकते हैं, बहुत ही गंदा महकता है। तो उसको आप उसी को हम लोग बायो मैग्निफिकेशन में हम लोग शरीर अपने शरीर में आ जाएगा अगर उसको गर्म पानी से नहीं धोइएगा तो। तो इसको क्या कहेंगे, बायो मैग्निफिकेशन। सोलह नंबर में है ozone is an important constituent of stratosphere because it. देखिए पांच लेयर आप लोगों को पढ़ना है, याद रखिएगा पांच लेयर, जैसे ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर, ठीक है, एक्सोस्फीयर, ये जो स्फीयर है आपको याद करना पड़ेगा और इसमें क्या-क्या मिलता है आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो सोलह में जो है ozone is the important constituent of stratosphere because, पूछ देगा कि ओजोन लेयर कहाँ प्रेजेंट होता है, ये भी आंसर आ सकता है। तो सोलह सोलह का C, absorb ultraviolet radiation which is harmful to human life. एक इंटरेस्टिंग फैक्टर आपको बता देते हैं कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के कारण ही ओजोन ऑक्सीजन से जो ओजोन बनता है उसी कारण से बनता भी है। जैसे कि ओ टू हो गया, O two में ओ जुड़ता है किसके कारण? अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन के कारण, और बन जाता है क्या? ओ थ्री, और इसी को रोकता है। ओके, तो चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग आगे बढ़ते हैं सोलह सत्रह की तरफ। सत्रह में कहा गया है द मेगास्पोरेंजियम, मेगास्पोरेंजियम का कहने का मतलब फीमेल, फीमेल का बात हो रहा है। The megasporangium of angiosperm, angiosperm हम लोग को बता चुके, क्लास बहुत बार हो चुका हम लोग के यहाँ क्वेश्चन में, ये ऑनलाइन क्लास इसका भी, हाँ ऑनलाइन भी हो चुका है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट भी हो चुका है मेरे अंदाज से। और एंजियोस्पर्म का मतलब फ्लावरिंग प्लांट, एंजियो का मतलब फूल होता है। Angiosperm of maturation give rise to, अब क्या होगा तो गिव राइज क्या करेगा, सत्रह सत्रह का बीस सीड, यहाँ पर सीड का निर्माण होता है। सत्रह के बाद अठारह क्वेश्चन नंबर में हम लोग आते हैं, which statement describe human cell formed by meiosis. अब मियोसिस के कारण क्या होता है, तो मियोसिस हम लोग सब दिन से पढ़े हुए कैसा होता है, ये एक प्रकार का, ये मियोसिस सिर्फ सेक्स सेल में होगा, सेक्स सेल हम लोग कहते हैं गैमीट को। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का C, they are not genetically identical, they become gametes, इसमें गैमीट्स बन जाता है। हम लोग आते हैं फिर से क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस में है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस का रहा है the pumping capacity of hearts in सत्तर साल year old person as compare of तीस साल, मतलब एक तीस साल का है एक सत्तर साल का है, तो कितना परसेंटेज इसमें अंतर आ सकता है, तो उन्नीस का हो जाएगा सी पैंसठ प्रतिशत। अब कह रहा है कि read the statement given below and determine the correct sentence में स्टेटमेंट। याद रखिएगा कभी करेक्ट भी रहता है कभी इनकरेक्ट भी रहता है, तो करेक्ट के पूछ रहा है तो क्वेश्चन नंबर अगर सवाल पढ़ा जाए तो पहला ए है seed require moisture for germination, क्या सीड को मॉइस्चर चाहिए जर्मिनेशन के लिए, तो मेरे अंदाज से बात सही है। फिर है plant can absorb nutrient mostly in dissolve form, ये भी बात सही है कि, कि जितना भी डिजॉल्व फॉर्म भी होता है और पानी के द्वारा हम लोग जड़ के द्वारा प्लांट लेता है। Irrigation protect crop from both frost and hot air currents, क्या ऐसा हो सकता है? इरिगेशन मतलब पानी का जो पटवन हम लोग करते हैं कि गर्म हवा से ही बचाता है, क्या ऐसा तो हमारे अंदाज से नहीं है। और इरिगेशन इम्प्रूव सॉइल टेक्सचर, क्या पानी पटवन से सॉइल टेक्सचर का में बदलाव आता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं होता है। तो क्वेश्चन नंबर बीस का हो जाएगा ए। और दोस्तों आज का क्लास यहीं तक। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग अब नेक्स्ट सप्ताह में मिलेंगे या दस दिन के बाद इसमें नया एक नया वीडियो ऐड करेंगे आप लोगों के लिए, और वो क्लास से डिपेंडेंट होगा, पच्चीस मिनट का क्लास फिर से पच्चीस तीस मिनट बीस मिनट जो भी हो क्लास रहेगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय, जय हिंद, वंदे मातरम।